But Brexit has already made the murmurs of detachment grow louder.
ब्रिटिश सरकार का एक गोपनीय दस्तावेज वहां की मीडिया के हाथ लगा है, जिसमें ई यू से बिना डील किए अलग होने पर ब्रिटेन पर पड़ने वाली मुसीबतों की बात कही गई है।
In Netherlands, party leader
रिपोर्ट में साफ तौर पर भयावह परिणामों की संभावना जताई गई है, जिसमें दवाओं की सप्लाई से लेकर रोजमर्रा के जरूरी सामानों की कमी की बात भी कही गई है। बता दें कि ब्रिटेन के नए पी एम boris johnson ने ई यू को हर हाल में इस साल इकतीस अक्टूबर तक छोड़ने का ऐलान किया है, फिर इस पर ई यू से डील हो या ना हो।
You can uh, leave uh, or whatever team has told me.
हालांकि बोरिस के खुद के ही अधिकारियों ने चेतावनी दी है कि यदि ब्रिटेन Brexit को बिना किसी deal को किए छोड़ देता है तो ब्रिटेन को वाणिज्य से जुड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है।
And, and I understand there are many of them. I, I think that that is that is basically.
इस पर सहमति जताते हुए ब्रिटेन के मंत्री माइकल गोव ने पुष्टि की है कि दस्तावेज वास्तविक लगते हैं और उन्होंने जोर देकर कहा कि ये दस्तावेज सबसे खराब स्थिति का वर्णन कर रहे हैं। ब्रिटेन के ई यू से अलग होने की स्थिति में इतना तो साफ है कि वहां की आम जनता को भविष्य में मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। गौरतलब है कि दुनिया भर में लंबे समय से चर्चा का विषय बना हुआ Brexit मसौदा एक नए पड़ाव तक पहुंच गया है। दो हज़ार सोलह से लेकर अब तक डेविड कैमरून और थेरेसा मे इस मसौदे को इसके सही अंजाम तक पहुंचाने में नाकाम रहने पर ब्रिटेन के पी एम पद से इस्तीफा देकर जा चुके हैं। इस पर सही फैसला लेने की जिम्मेदारी अब boris johnson के कंधों पर है। ऐसे माहौल में ब्रिटेन के भविष्य को लेकर गोपनीय दस्तावेज के माध्यम से बड़ा खुलासा होना इशारा करता है कि boris johnson के लिए Brexit मसौदा एक बड़ी चुनौती रहने वाला है।